हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with team Banaras में और मैं हूं सपना वर्मा। तो आज के वीडियो में बात करने वाले हैं भाषा अधिगम और भाषा अर्जन से संबंधित प्रश्न जो आपके सीटेट एग्जाम में पूछे गए थे और जो आपके आने वाले सीटेट एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन यहाँ पे कर रहा है कि भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है। ऑप्शन यहाँ पे ए कर रहा है भाषा के नियम सीखे जाते हैं। ऑप्शन बी परिवेश से प्राप्त भाषिक आंकड़ों के आधार पर सहज रूप से भाषिक नियम बनाए जाते हैं। ऑप्शन सी भाषा अर्जन में भाषिक परिवेश महत्वपूर्ण होता है। ऑप्शन डी इसमें समाज संस्कृति विशेषताओं को सहज रूप से आत्मसात किया जाता है। तो देखिए, तो यहाँ पे देखिए जो भाषा है, भाषा अर्जन सहज एवं स्वाभाविक प्रक्रिया है जिसमें बच्चे घरेलू परिवेश में भाषा के नियमों को आसानी से आत्मसात करता है। और जबकि भाषा अधिगम एक सचेतन प्रक्रिया है जिसमें बच्चा औपचारिक रूप से विद्यालय या शिक्षण संस्थानों में भाषा के नियमों को सीखते हैं। और यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा उचित नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा कि भाषा के नियम सीखे जाते हैं। भाषा के नियम सीखे जाते हैं या भाषा अधिगम के हैं, न कि भाषा अर्जन के। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन नंबर टू कर रहा है कि प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सिखाने का सर्वोपरि उद्देश्य है। ऑप्शन ए है मुहावरे, लोकोक्तियाँ का ज्ञान प्राप्त करना। ऑप्शन बी कहानी, कविताओं को दोहराने की कुशलताओं का विकास करना। ऑप्शन सी तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना। ऑप्शन डी अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना। तो यहाँ पे देखिए जो बच्चा है, तो बच्चों को भाषा सिखाने का सबसे अच्छा उद्देश्य होता है कि अपनी बात अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना। तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन नंबर डी है यही परफेक्ट है, तो यहाँ पे यही वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। ओके, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड करा है कि कोई भी भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय है। ऑप्शन ए करा है कि यह बिल्कुल संभव नहीं है। ऑप्शन बी यह बहुत हद तक संभव है। ऑप्शन सी हर भाषा की अपनी लिपि होती है। ऑप्शन डी भाषा और लिपि के बीच एक सीधा संबंध है।
तो देखिए पहले हम लोग समझ लेते हैं लिपि। तो लिपि का देखिए तात्पर्य है कि किसी भी भाषा को लिखने के ढंग से अर्थात ध्वनियों के लेखन के लिए प्रयोग किए जाने वाले चिन्हों को लिपि कहा जाता है। तो देखिए किसी भी भाषा को किसी भी लिपि में लिखा जा सकता है क्योंकि यह विश्व की सभी भाषाएं थोड़े से फेरबदल से एक ही लिपि में लिखी जा सकती है और इस तरह कोई एक भाषा कई लिपियों में लिखी जा सकती है। तो देखिए यह बहुत हद तक संभव है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी है यहाँ पर राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कह रहा है कि भाषा का अस्तित्व एवं विकास डैश के बाहर नहीं हो सकता। ऑप्शन ए कह रहा है परिवार, ऑप्शन बी साहित्य, ऑप्शन सी समाज, ऑप्शन डी विद्यालय। देखिए यहाँ पर मानव समाज भाषा के बिना नहीं चल सकता क्योंकि यह संप्रेषण का सबसे ज़्यादा शुद्ध और सार्वभौमिक माध्यम है और जो हमारी भाषाई संपर्क है हमारे समाज का निर्माण करती है, अर्थात समाज से बाहर नहीं होती। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा कि भाषा का अस्तित्व एवं विकास समाज के बाहर नहीं हो सकता। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव है। तो देखिए अब क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव करा है कि भाषा का प्रमुख प्रकार है। ऑप्शन ए करा है प्रतिवेदन लेखन, ऑप्शन बी संप्रेषण करना, भाषण देना, ऑप्शन डी लेखन क्षमता। तो देखिए भाषा देखिए मुख से उच्चारित होने वाली वह ध्वनि है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के विचारों और भावनाओं को दूसरों के सामने अभिव्यक्त करता है। और सिंपल सी भाषा में कहें तो भाषा जो है वैचारिक आदान प्रदान का माध्यम कहा जा सकता है, इसलिए भाषा का प्रमुख प्रकार संप्रेषण होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा, संप्रेषण करना। तो भाषा का प्रमुख प्रकार है संप्रेषण करना, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स कर रहा है कि भाषा अर्जित करने के संदर्भ में कौन सा कथन उचित नहीं है। ऑप्शन ए है बच्चों को नियम बनाना सिखाया जाता है, ऑप्शन बी यह एक सहज प्रक्रिया है, ऑप्शन सी यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, ऑप्शन डी बच्चे भाषा के नियमों को आत्मसात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे भाषा अर्जित करने के संदर्भ में जो सही कथन है वह है यह एक सहज प्रक्रिया भी होती है और यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया भी होती है और बच्चे जो हैं भाषा के नियमों को आत्मसात करते हैं। बच्चों को नियम बनाना सिखाया जाता है तो यह देखिए भाषा अधिगम में होता है, न कि भाषा अर्जित करने में। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब अब यहाँ आप क्वेश्चन नंबर सेवन है। क्वेश्चन कर रहा है कि भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार है।
ऑप्शन ए करा साक्षरता, ऑप्शन बी पाठ्य सामग्री, ऑप्शन सी भाषा परिवेश, ऑप्शन डी भाषा आकलन। यहाँ पर जो मुख्य अंतर है वह है भाषा परिवेश। तो देखिए जो भाषा सीखने है और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर यही होता है भाषा परिवेश, क्योंकि देखिए जो भाषा सीखना है यह भाषा अधिगम के अंतर्गत आता है, जो कि एक नियम के साथ चलता है, जो कि हम विद्यालयों से ग्रहण करते हैं, और जो कि भाषा अर्जित जो है, भाषा अर्जित एक स्वाभाविक प्रक्रिया है जो हम अपने परिवेश के द्वारा या अपने मम्मी पापा के द्वारा सीखते हैं। तो यही देखिए यह मुख्य अंतर है भाषा परिवेश का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट है, करा है कि भाषा अर्जित करने की प्रक्रिया में किसका महत्व सर्वाधिक है। ऑप्शन ए करा है भाषा कक्षा का, ऑप्शन बी भाषा प्रयोगशाला का, ऑप्शन सी पाठ्य पुस्तक का, ऑप्शन डी समाज का। तो यहाँ पे देखिए भाषा अर्जित करने की प्रक्रिया में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है वो होता है समाज का। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखिए नाइन है और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन करा है कि सुलेखा जब तब बच्चों के साथ बातचीत करती है वह ऑप्शन ए करा है कि सदैव बच्चों की परीक्षा ले रही है, ऑप्शन बी समय नष्ट कर रही है, ऑप्शन सी बच्चों को भाषा अर्जित करने के लिए परिवेश दे रही है, ऑप्शन डी बच्चों को बाचाल बनाना चाहती है। देखिए यहाँ पे जो सुलेखा है जब तब बच्चों के साथ बातचीत करती है तो बच्चों के साथ भाषा अर्जित करने के लिए परिवेश दे रही है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन है। क्वेश्चन नंबर टेन करा है कि बच्चे अपने परिवेश से स्वयं भाषा अर्जित करते हैं, इसका एक निहितार्थ यह है कि ऑप्शन ए यहाँ पे करा है कि बच्चों को अत्यंत सरल भाषा का परिवेश उपलब्ध कराया जाए, ऑप्शन बी कराया है कि बच्चों को बिल्कुल भी भाषा ना पढ़ाई जाए, ऑप्शन सी करा है कि बच्चों को समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध कराया जाए, डी बच्चों को केवल लक्ष्य भाषा का ही परिवेश उपलब्ध कराया जाए। तो यहाँ पे देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी का कि बच्चों को समृद्ध भाषिक परिवेश उपलब्ध कराया जाए। ओके, क्योंकि देखिए जो समृद्ध भाषिक परिवेश है इसमें भाषा सीखने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि यह बच्चों की समझ को शब्दों और वाक्यांशों की रचना के संबंध में विस्तार देता है। इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन है। क्वेश्चन देखिए यहाँ पे करा है कि अर्थ की गहनता को समझने में कौन सी पद्धति सर्वाधिक रूप से सहायक है। ऑप्शन ए करा है सस्वर पठन, ऑप्शन बी मौन पठन, ऑप्शन सी द्रुत पठन, ऑप्शन डी धीमा पठन। तो देखिए, अर्थ के गहनता को समझने के लिए सबसे अच्छी पद्धति है वह है मौन पठन, क्योंकि मौन पठन में हम लोग सबसे ज़्यादा अर्थ की गहनता को गहराई से समझ सकते हैं। मौन पठन में सस्वर वाचन से ज़्यादा हम लोग शब्दों को ग्रहण कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। क्वेश्चन यहाँ पे करा है कि भाषा तब सबसे सहज और प्रभावी रूप से सीखी जाती है जब। ऑप्शन ए देखिए यहाँ पे कर रहा है भाषा के नियम कंठस्थ कराए जाएं। ऑप्शन बी भाषा शिक्षक कठोर रवैया अपनाते हैं। ऑप्शन सी भाषा प्रयोग की दक्षता प्रमुख उद्देश्य हो। ऑप्शन डी भाषा की पाठ्य पुस्तक में अधिक से अधिक पाठों का समावेश हो। तो देखिए यहाँ पर सबसे अगर राइट का बात करें तो वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी का कि भाषा प्रयोग की दक्षता प्रमुख उद्देश्य हो। इससे भाषा तब सबसे सहज और प्रभावी रूप से सीखी जा सकती है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन करा है कि भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए करा है समृद्धि भाषिक वातावरण, ऑप्शन बी भाषा के व्याकरणिक नियम, ऑप्शन सी पाठ पर आधारित प्रश्नोत्तर, ऑप्शन डी भाषा की पाठ्य पुस्तक। तो यहाँ पे देखिए अगर भाषा सीखने के लिए सबसे अच्छा कारक माना जाए तो वो होता है समृद्ध भाषिक वातावरण। इसके द्वारा बच्चा सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से सीख सकता है, अपनी बातों को दूसरों के सामने रख सकता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करा है कि अन्य विषयों की कक्षाएं भी भाषा अधिगम में सहायता करती हैं क्योंकि ऑप्शन ए करा है कि सभी शिक्षक एक से अधिक भाषा जानते हैं। ऑप्शन बी अन्य विषयों की पाठ्य पुस्तकें भाषा शिक्षक के उद्देश्यों को ध्यान में रखती हैं। ऑप्शन सी अन्य विषयों को पढ़ने पर वैविध्यपूर्ण भाषा प्रयोग के अनेक अवसर उपलब्ध होते हैं। ऑप्शन डी अन्य विषयों के शिक्षक विषय के साथ साथ भाषा भी सिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे अच्छा अगर बात करें कि अन्य विषयों के कक्षाएं भी भाषा अधिगम में सहायता करती हैं, क्योंकि देखिए अन्य विषयों को पढ़ने पर वैविध्यपूर्ण भाषा प्रयोग के अनेक अवसर उपलब्ध होते हैं। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पे करा है कि भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन ए करा है कि रोजगार प्राप्त करने के लिए यही भाषा सीखी जाती है। ऑप्शन बी भाषा अर्जन के लिए समृद्ध भाषाई परिवेश की आवश्यकता होती है। ऑप्शन सी भाषा अधिगम में संप्रेषण कुशलता पर भी बल रहता है। ऑप्शन डी भाषा अर्जन सहज और स्वाभाविक होता है जबकि भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है।
तो यहाँ पे देखिए अगर करेक्ट की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा कि रोजगार प्राप्त करने के लिए यही भाषा सीखी जाती है। कोई वो नहीं है कि भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में सही हो, क्योंकि देखिए ज़रूरी नहीं है कि रोजगार प्राप्त करने के लिए यही भाषा सीखी जाए। हम लोग कोई भी तरीके का भाषा सीख सकते हैं, चाहे वो भाषा अर्जन से या ग्रहण करके सीखे या किसी कॉलेज से हम लोग जो सिखाया जा रहा है उससे करें। ओके, हम लोग रोजगार किसी भी तरीके का किसी भी लैंग्वेज से प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल गलत हो जाएगा और यहाँ गलत ही पूछा है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर और नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आपको आगे का वीडियो मिल सके। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।